तो अभी हम एक कोशन करेंगे उस कोशन में हमें पता चल जाएगा कि हमें कैसे फाइंड करते हैं हम लोग characteristics polynomial characteristics equation और आजेन वैक्टर और आजेन वेल्यूस तो सबसे पहले हम एक में एक्जामपल लेंगे तो माल लेता है एक मैट्रिक्स है हमँआ रपास A, 308-1 तो हमें इसका फाइंड करना है पहला हम से फाइंड करना है characteristics, districts matrix दूसरा फंद करना है characteristics polynomial तीसरा फंद करना है characteristics equation चौथा फंद करना है eigen values पाच्पा फंद करना है है आई जेन vectors कमें यह 5 चीज्य फाइन करने ही यह matrix मैं ठीक्स करना एक अगर हमें टू बाइट उगया तो हम को भी मैटरीक्स और आंगे बस हमें गिवण सालोग रहेंगे तो सब्सक्रीच में हम पहले करेंगे characteristics matrix इसका solution एता है characteristics matrix so characteristics matrix हो मेशा होता है a minus lambda times i इसको matrix को कहता है हम characteristics matrix तो हमार a matrix वो है तो that is 308-1 minus lambda times i i0101 that will come 3 lambda 3 minus lambda minus 0 8 minus 1 minus lambda तो यह matrix consider होगे करते हैं तो यह जो matrix बना है इस matrix को हम हम लोग कहते है आई जी सऔरी 1957 स्टीक्स मैट्रिकस मेटरिकस होता है यह मैनेस रमडा ट्इमस लेमडाइब तेमस दॉड़ा ट्इमस आइग यह ृक्ष में इस आम कहते है characteristics matrix तो यह जो matrix बना यह है characteristics matrix तो इस characteristics matrix तो अब हम फैंड करेंगे characteristics polynomial चोंभ दूसरा आपाटल्टिक्स इसका ही दिटर्मिनेंट लेडाएं से तो ए मैंस टτεम्स का देटर्मिनिन वोक्त का जो कि दीटर्मिनेंट लोका 3-1-1-1 जबला विएसी में डिறमेनेंट एनने तो पिटरơ्मेनेंट इवाट 3-1-2-1 Upada minus 0 into 8 that is equals to 0 into 8 so 3 into minus lambda it will become 3 plus 2 lambda minus lambda square यह जो matrix बना है इसे हम कहते characteristics polynomial अब हमें तिसरा पूछा है characteristics equation find करना है तो characteristics equation होता है characteristics equation होता है a minus lambda times i equals to 0 so इसका determinant क्या आया था 3 plus 2 lambda minus lambda square is equals to 0 तो यह बन क्या हमारा characteristics polynomial इसको हम ऐसे भी लिख सकते है lambda square minus 2 lambda minus 3 is equals to 0 कुछ नहीं हमने इसको इधर लेके गए सारे टमको या फिर हम कह सकते हमने minus 1 से 2 olsa असको इस जो बना है इसे हम कहेंगे characteristics equation तो हमने अभी तक 3 치ज़ लिए characteristics matrix find कर लिए characteristics polynomial find कर लिए characteristics equation find कर लिए हमें characteristics equation find कर लिए हमें अभी find करना eigen values तो कभी भी हमें eigen values find करना ही रहती है ना तो आधी बैसिकल यह 3 चीज़ find करनी पड़ती है सब्सक्राइब करना परेगा आप डियर्ट बता सकते हैं इसे हम कहते हैं आइजन वैल्यूज तहमें इस वैल्यू फाइंड करनी है अब बैसिकली यह कॉड़ेटिक इक्वेशन हमें दिक्राइब कर सकते हैं इसके हम निकलेंगे त्री माइनस लेमड़ा इन्टू-फ्लस लेमड़ा इसे कष्णी यह फॉक्तर से हैं इसकी फिलुड यह को सब्सक्राइब 129-89 करत है एक त्री ग्याइक है मारी मैंश wants all to do you know लग आईजन वेक्टर चाहते हैं इसका यह लिए यालग आएगा और इसके लिए पिर आ लग आएगा तो आईजन वेक्टर हम कैसे करते है उसका एक फॉर्मुला होता है वह होता है ए माइनस लेम्डा टैंपस आई इन टो एक्स वेर एक्स इस ईग च्बॉस तो च będę आभी अभी यह मैंने अभी मीं फाइंड के था तो वह होता है मैट्रिक्स में 3 माइनश लैमड़ा जीरो एट माइनस वन माइनस लैमड़ा और जो एक्स यह जीतने्डर का मैत्रिक्स रहता है न उसी ओच यह उर्डर कोbs Plus वेक्टर्स को मिद्ट बोलते तो X1 और X2 लिए होगा है हमारा आजरो वेक्टर्स तो हमें X1 और X2 यह वेल्वा इंट करनी है तो हमें अलग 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 अचन वेक्टर्स आएंगे जो होता है वह डिपेंड करता है लैमडा पे तो 4 लैमडा is equal to 3 तो 3 लैमडा जब होगा तो यह क्या हो जागा 3 minus 3 0 0 8 minus 1 minus 3 minus 4 x1 into x2 अभी basically अपना simple product of matrices है अब मैट्रिक्स इसको सिंपल प्रोड़क्ट जैसे करता हम वसे हमें प्रोड़क्ट करके लिख देना है तो इसका जो प्रोड़क्ट करके आंसर आथा है 8x1-4x2 is equal to 0 that is 2x1 is equal to x2 so x1 is equal to 1 by 2 x2 let x2 is equal to t t यह कोई भी एक real number है मान लेते क्या फर्क पड़ता है या फिर एक्स्टी रहें देते हमें कुछ पर्क नहीं पड़ेगा बैसे real number होना चाहिए लेखने बहुत जडरी है तो यह हमार जो बन गया है आइजन वेक्टर आइजन वेक्टर when lambda is equals to 3 हम्हें similarly find करना है व्हेन lambda is equals to minus 1 तो हम find करते है find for lambda is equals to minus 1 अगर lambda equals to minus 1 है थो हम्हारा a minus lambda तेंपस आए इस इकोल स्टू जीरो तो होता है इंटु एक होते हैं आपर एकसी इस आईजन वेक्टर तो हमें इस एक्टर करना है एक माइनस लेमद्र टेंपस आ है ए मैंस लेमडा टेंपस है हमने तभी फायंड के था वो आया था था हमारा थी मायनस लमडा, 0 8, मायनस 1, मायनस लमडा X की वालो, फिर इस केस में हमको ले लेते X1 और X2, ये इस केस में अलग होगा ये फिर अलग होगा इस इकल तो 0 तो हमें लमड़ा इसको 1 तो ये बन जाएगा हमाहा 3 मायनस मायनस 1 ये 와ो 3 ना Bennett X-1 4 0 8 minus 1 minus minus plus 1 this will become 0 into X1 X2 is equals to 0 to this ko we simply multiply it normal matrices multiplication first 2 into 1st column that is 4 into X1 plus 0 times X2 2nd into 1st column 8 into x1 plus 0 is equals to 0 so 4 x1 is equals to 0 8 x1 is equals to 0 तो देखा जाते x1 की value इस case में 0 आ रही है x2 की value कुछ नहीं आ रही है तो मान लेते हैं हमें free करना है तो x2 will be t मान लेते हैं where t belongs to some real number x2 की value नहीं आ रही है मतलब क्या सिव x1 की value आ रही है बट x2 की value कुछ न कुछ होनी चाहिए ना तभी तो वह matrices hold कर रहा है तो हम x2 को free करना है मतलब उसे free रखना है तो हम t x2 की value मान लेते t हमारो जो आईजन वेक्टरस कंसिडर क्या था हमने किया था x1 और x2 तो x1 की value obviously हमारा 0 आया था और x2 की value आया थी हमारी हमने x2 भी रहन देना है बट हमने x2 is equal to t लिया है where t belongs to some real number तो इस case में when lambda is equals to minus 1 तो हमारा जो आईजन वेक्टर आता है that is x हो आता है 0 और t अगर यह से हम t common ले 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 तो 0 1 ठीक है तो यह हमारा था इसी तरह हम कर सकते हैं 3 by 3 matrix के लिए फिर 4 by 4 matrices के लिए तो हमें अगर मैं पर रिवाइस करा देता हूं अगर आईजन वेक्टर कैसे find करते हैं तो आईजन वेल्यू सबसे पहले find करनी पड़ती है तो आईजन वेल्यू कैसे find करते हैं तो आईजन वेल्यू find करने के लिए सबसे पहले हमें characteristics polynomial होना चाहिए तो characteristics polynomial होता है determinant a minus lambda times i is equal to 0 यहां से हमें quadratic equation और cubic equations विली इससे हमें equation मिलती है क्योंकि इसे क्यते हैं polynomial characteristics equation बोलते है इस पूर्य टम को characteristics equation बोलते है इसके कारण हमें equation मिलती in terms of lambda उस lambda की मदद से उस equation की मदद से हम lambda की value find करते है एक बार हमें lambda की value मिल गई तो we know the value of lambda so this is called eigen values आईजन वेल्यूस हमें पता है तो हम a minus lambda times i into x is equal to 0 करके हम eigen vectors find कर सकते हैं तो अगर मान लेते हैं हमारा अगर मैंटर सब 3 by 3 order का चल रहा है तो इस case में 3 variables आते हैं x1 x2 x3 तो यह हमारा eigen vector होता है तो इसे इस फॉर्मूली से हम find करते हैं आईजन वेक्टर्स और characteristics polynomials से find करते हैं आईजन values तो सबसे पहले हमें हमें पता होना चाहिए characteristics matrices के हमने पड़ा क्या होता है characteristics सब्सक्राइब करते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए